आप बिहार बोर्ड के परीक्षार्थी हैं, क्या आप जानना चाहते हैं कि आपका रिजल्ट कब आएगा? क्या आप जानना चाहते हैं कि दसवीं और बारहवीं के रिजल्ट में इतनी देरी क्यों हो रहा है, जबकि एग्ज़ाम फरवरी माह में ही ख़त्म हो चुकी है, फिर रिजल्ट में इतना देरी क्यों? अप्रैल महीना में जारी करने की बात कही गई थी। आइए जानिए इन सभी कारणों को कि रिजल्ट जारी करने में इतना विलंब क्यों हो रहा है। हेलो दोस्तों, मैं Samrat Sir, आज की इस वीडियो में आप बिहार बोर्ड रिजल्ट से संबंधित न्यूज़ को जानेंगे। बिहार बोर्ड 2018 दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट लगभग भी तैयार, देखिए कब आएगी रिजल्ट। पटना बिहार बोर्ड के इंटरमीडिएट के नतीजे जारी होने में कुछ दिनों की देरी हो और हो सकती है। जिस तरह से रिजल्ट में गड़बड़ी सामने आ रही है, इससे पता चलता है कि इंटर और मैट्रिक दोनों के रिजल्ट में देरी होगी। रिजल्ट प्रोसेसिंग कर रही हैं एजेंसियों की गड़बड़ी के कारण इंटर का रिजल्ट 15 से 20 मई और मैट्रिक का रिजल्ट 25 मई यानी मई के अंतिम सप्ताह में आ सकता है। इस बार बार कोडिंग के मिलान में जो गड़बड़ी हुई है उसका नतीजा रिजल्ट में देरी होने का कारण है। तो आप लोग जान लीजिए कि रिजल्ट में देरी इसलिए हो रहा है कि बार कोडिंग मिलान में गड़बड़ी हुई है। मैट्रिक की उत्तर पुस्तिकाओं में पिछले साल की तरह इस बार भी बार कोड को चिपकाने में गलती हुई है। एक विषय की उत्तर पुस्तिका पर दूसरे विषय यानी किसी अन्य बार कोड लगा दिया गया है। इसी तरह से एक जिला की उत्तर पुस्तिका दूसरे जिले में मिल गई है। सब्जेक्ट, ऑब्जेक्टिव, ओएमआर आपस में बदल गए हैं। यह सारी गड़बड़ी रिजल्ट प्रोसेसिंग करने वाली एजेंसी ने की है। जब रिजल्ट तैयार करने का समय चल रहा है तब इसकी जानकारी दी गई है। आप लोग जान चुके हैं कि बार कोडिंग में गड़बड़ी के कारण रिजल्ट जारी करने में देरी हो रहा है। बिहार बोर्ड इसी गड़बड़ी को ठीक करने में लगा हुआ है और मैट्रिक का रिजल्ट 25 मई तक आने की संभावना है। वहीं इंटर की रिजल्ट 15 से 20 मई के बीच जारी होगी। अगर यह वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस प्रकार के वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।